ओम नमः शिवाय, जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको रविवार व्रत से जुड़ी हुई, इतवार व्रत जिसे हम कहते हैं, उससे जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी देने जा रही हूं। रविवार का दिन होता है भगवान सूर्य नारायण का दिन। हम भगवान सूर्यदेव की उपासना में रहते हैं। रविवार व्रत हमें कब से करना चाहिए, रविवार व्रत हमें कितने करने चाहिए, रविवार का व्रत क्यों करते हैं, रविवार का व्रत किन्हें करना चाहिए, रविवार के व्रत में सूर्यदेव की पूजा आराधना किन मंत्रों से करनी चाहिए, क्या वो पाठ हमें करने चाहिए, रविवार व्रत में पूजा विधि हमें क्या रखनी चाहिए, क्या भोग अर्पित करना चाहिए, रविवार व्रत के दिन हमें क्या खाना चाहिए, ये तमाम जानकारियां, व्रत की उद्यापन विधि हमें क्या रखनी चाहिए, ये तमाम जानकारियां दोस्तों आपको इस एक वीडियो में संपूर्णता से मैं देने जा रही हूं। तो वीडियो अंत तक जरूर देखें इन संपूर्ण जानकारियों के लिए। दोस्तों, सबसे पहले रविवार का जो व्रत होता है, जैसा कि मैंने बताया, हम सभी जानते हैं सूर्य नारायण का ये दिन है और उनकी आराधना हम करते हैं। नवग्रहों में हर ग्रह का एक एक दिन होता है और उनके वारों में हम उनकी आराधना करते हैं। सूर्य देव का ये वार होता है रविवार, और सूर्यदेव माने जाते हैं नवग्रहों के राजा। उनकी विशेष आराधना से हमें हमारे जीवन में सब कुछ मिलता है। अगर आपको भी जीवन में आपको यश चाहिए, आपको मान सम्मान चाहिए, नौकरी में पदोन्नति चाहिए, नौकरी में आपके नाम से लोग आपको जाने, यशस्वी होना चाहते हैं, ओजवान होना चाहते हैं, प्रतापी होना चाहते हैं, शक्तिशाली होना चाहते हैं, पुत्रवान होना चाहते हैं, निरोगी होना चाहते हैं, किसी भी प्रकार का अगर चर्म रोग है खास तौर पर उससे मुक्ति चाहते हैं, तो दोस्तों आपको रविवार का व्रत जरूर करना चाहिए। रविवार का व्रत अब किन्हें करना चाहिए? रविवार का व्रत कोई भी कर सकते हैं, स्त्री कर सकते हैं, पुरुष कर सकते हैं, बच्चे भी कर सकते हैं। अगर आप उनको गाइडेंस दें, जैसे माता पिता बताएं, अपने संरक्षण में उनसे व्रत करवाएं, अगर उन्हें भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत है तो बच्चे कर सकते हैं, विधवाएं कर सकती हैं, कोई भी रविवार का व्रत कर सकता है अपनी मनोकामना के लिए, अपनी इच्छा पूर्ति के लिए। दोस्तों, रविवार का व्रत अब कब से करना चाहिए? देखिए, बहुत आसानी से मैं आपको ये बता रही हूँ, बहुत सिस्टमेटिक एक एक चीज कर आप ध्यान से सुने और बड़ी आसानी से अगर आप भी रविवार का व्रत शुरू करना चाहते हैं तो इन जानकारियों के साथ आप शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले अब ये भी आप जान लें कि रविवार का व्रत आपको कब से करना चाहिए शुरू। तो रविवार का व्रत दोस्तों, पौष मास को अगर आप छोड़ दें तो उसके बाद किसी भी मास के शुक्ल पक्ष के पहले रविवार से आप इस व्रत को धारण कर सकते हैं।
व्रत को अब कितनी संख्या में करना चाहिए, क्योंकि देखिए हर व्रत की एक संख्या तय की गई है कि उतनी संख्या में विशेष फलों की प्राप्ति के लिए हमें वो व्रत जरूर करना चाहिए। तो जो रविवार का व्रत है उसकी संख्या अगर आप कम से कम करना चाहते हैं तो मिनिमम आप 12 की संख्या रखें, 12, एक साल या 30 रविवार व्रत, यही है मान्यता और इसी तरीके से आपको करना चाहिए। संख्या ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो दोस्तों अब आपके पास जानकारी है कि रविवार का व्रत हमें क्यों करना चाहिए, जरूरी कितनी संख्या में करना चाहिए और कब से करना चाहिए। अब मैं आपको बता दूं कि रविवार के व्रत के दिन में हमें किन नियमों का पालन करना चाहिए। सबसे पहले जो व्रत की विधि है वो आप जानें। रविवार का दिन सूर्य नारायण का दिवस होता है। सूर्य नारायण को अर्घ्य बहुत प्रिय है। रविवार के दिन हमें लाल रंग का ज्यादा करके इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि सूर्यदेव का रंग लाल है पसंदीदा उनका। तो हमें रविवार व्रत के दिन, जिस दिन हम व्रत धारण कर रहे हैं, उस दिन हमें लाल वस्त्र धारण करने चाहिए। इस दिन भगवान को जो हम वस्त्र अर्पित करेंगे सूर्य नारायण को, वो भी लाल रंग के वस्त्र ही अर्पित करेंगे। और हम सभी जानते हैं कि भगवान सूर्य नारायण को जब हम अर्घ्य देते हैं तो वो पात्र भी हम लाल, मतलब कि तांबे के पात्र से अर्घ्य देते हैं। अगर सूर्य नारायण की पूजा में देखिए ये माना गया है, अगर तस्वीर है आपके पास तो ठीक है, अगर प्रतिमा आप रखते हैं तो ऐसा माना जाता है कि सोने की रखें धातु में या फिर आप तांबे की रखें। तो अगर आप प्रतिमा रखते हैं सूर्यदेव की तो इस तरह से आपको प्रतिमा रखनी चाहिए। देखिए दोस्तों, किसी भी व्रत में शुद्धता का जो नियम होता है वो हमें एक दिन पहले से ही कर लेना होता है। मतलब कि शनिवार के दिन स्नान करने के बाद में आप शुद्धता से भोजन करेंगे अगर आपको रविवार का व्रत करना है अगले दिन। अब रविवार व्रत के दिन में आप सुबह प्रातःकाल उठेंगे, स्नान करके आप लाल रंग के वस्त्र धारण करें और उसके बाद आप एक पाटे पर सूर्य नारायण की प्रतिमा फोटो स्थापित करेंगे, लाल आसनी बिछाकर। भगवान को जो वस्त्र देंगे वो भी आप लाल देंगे। सूर्य नारायण की पूजा में अब किन विशेष चीजों का हमें ध्यान रखना है। भगवान सूर्य को अर्घ से वो भी सबसे ज्यादा प्रसन्न होते हैं, तो जो अर्घ के लिए हमें चीजें रखनी है, मैंने पहले आपको बताया तांबे के पात्र से हम सूर्यदेव को अर्घ देंगे, तो तांबे के पात्र में आप गंगा जल और उसके बाद उसमें अगर गंगा जल बहुत नहीं है आपके पास तो साधारण जल भरकर वो पात्र तैयार करेंगे। उसमें आपको लाल चंदन मतलब रक्त चंदन मिलाना है, आपको उसमें अक्षत डालने हैं, अगर आप लाल रंग से रंग सके बहुत अच्छा है, आपको उसमें लाल पुष्प डालना है, थोड़ा सा गुड़ मिला करके लाल जल बना करके उसी जल से आपको सूर्यदेव की पूजा करनी है। सूर्यदेव को इसके बाद आप अर्घ्य देंगे। अर्घ के लिए जो जल मैंने आपको बताया तैयार करना है, उसी जल से आप अर्घ्य देंगे। सूर्यदेव को अर्घ्य देने की पूरी विधि पर एक वीडियो मैंने आपके साथ अलग से शेयर किया हुआ है दोस्तों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक रख दूंगी। सूर्य देवता को अर्घ्य देने की एक संपूर्ण विधि है, उस नियम का पालन हमें उन्हें अर्घ्य देते वक्त जरूर करना चाहिए। तो उन नियमों के पालन के साथ में आप सूर्य नारायण को रविवार व्रत के दिन अर्घ्य देंगे। तो सूर्य नारायण को अर्घ्य देने के बाद में आप जिस तरीके से मैंने बताया कि आप एक पाटे पर लाल वस्त्र बिछाकर सूर्यदेव की प्रतिमा स्थापित करेंगे, उनका विधिवत पूजन करेंगे। पूजन में भी आपको लाल पुष्पों का इस्तेमाल करना है, लाल अक्षत का इस्तेमाल करना है, रक्त चंदन ही अर्पित करेंगे। भगवान को भी लाल चीजें पसंद है। भोग में आप गुड़ भी रख सकते हैं और आप चाहें तो भगवान के भोग में आटे का हलवा, भगवान को जो चीजें हम अर्पित करते हैं वो लाल करते हैं सूर्य नारायण को, तो रविवार के व्रत में जो भोग हम लगाते हैं वो आटे के हलवे का भोग लगाते हैं। तो आप आटे का हलवा तैयार कर लें, गुड़ से तैयार कर सकते हैं, आप शक्कर से भी तैयार कर लें क्योंकि वो लाल ही हो जाता है। आप भोग में वही अर्पित करें। उसके बाद दोस्तों इस दिन आपको सूर्य देव के मंत्रों का ज्यादा से ज्यादा बार जप करना है। भगवान सूर्य नारायण का मंत्र है ओम राम ह्रीं रौं सह सूर्याय नमः। तो इस मंत्र का आप ज्यादा से ज्यादा बार जप करेंगे। आप अगर इस मंत्र का जप नहीं कर सकते हैं तो आप जो छोटा मंत्र है ओम सूर्याय नमः, इस मंत्र का ही आप भगवान को जब अर्घ दे रहे हो, जब उनका पूजन कर रहे हो, इस मंत्र का भी आप जप कर सकते हैं। दोस्तों अब रविवार व्रत के दिन में अगर आप आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करते हैं, जिस भी कामना से आप ये व्रत कर रहे हैं, सूर्य नारायण की कृपा से आपकी वो कामना जरूर पूर्ण होती है। तो आप भी रविवार व्रत के दिन आदित्य हृदय स्रोत का पाठ जरूर करें। तो दोस्तों इस तरीके से आपको पूजा विधि रखनी है, मंत्रों का जप करना है जब आप पूजा कर रहे हो, और इसके बाद रविवार व्रत की कथा है वो कथा आपको सुननी है, और इसके बाद सूर्य नारायण की आपको गणपति के बाद उनकी भी आरती उतार कर पूजा जो विधि है वो इस तरीके से संपन्न करनी है। अब जो आटे के हलवे का आपने भोग चढ़ाया था भगवान को, आपको क्या खाना है ये अब मैं बता देती हूँ। भगवान को जो आपने भोग में आटे का हलवा लगाया है उसी तरीके से वो हलवा आप थोड़ा ज्यादा बना करके खुद भी ग्रहण करेंगे। रविवार के व्रत में हम एक टाइम का खाना खाते हैं, खाना हमें मीठा खाना होता है। रविवार व्रतों के नियम में एक नियम बहुत ध्यान से आपको फॉलो करना है, वो नियम है रविवार व्रत में हमें किसी भी प्रकार के नमक का सेवन नहीं करना है। रविवार के व्रत में हमें किसी भी प्रकार के तेल का सेवन नहीं करना है। रविवार के व्रत में आपको ये दोनों चीजें एकदम निषेध रखनी है। अब, अब आपको करना क्या है, खाना क्या है। देखिए, आप सुबह की पूजा के बाद दिन में फलाहार ले सकते हैं, चाय पी सकते हैं, अब आपको शाम में भगवान को शाम की आरती करने के बाद में सूर्यास्त के पहले, ये एक महत्वपूर्ण नियम है, इसको आप ध्यान में रखेंगे, आपको जो भोजन ग्रहण करना है एक समय का, वो आपको करना है सूर्यास्त के पहले, मतलब सूर्यदेव के आकाश में रहते हुए आपको भोजन ग्रहण कर लेना है। भोजन ग्रहण अब आप वही मीठे हलवे का भोग खा सकते हैं जो आटे का हलवा आपने बनाया है, या आप गेहूं से बनी हुई और अन्य चीजें भी खा सकते हैं। आप गेहूं का मीठा दलिया बनाकर खा सकते हैं, आप पराठा बना लें, लाल पराठे मतलब गुड़ डाल के पराठे बना लें, या आप पराठे और गुड़ भी अलग से खा सकते हैं। जो भी चीज बनाएंगे, आपको जैसे मैंने बताया निषेध है तेल का, तो आपको तेल का इस्तेमाल नहीं करना है। इस दिन पूजा में भी आपको घी के ही दीपक लगाने हैं और खाने में भी आपको घी का ही इस्तेमाल करना है। खाने की चीजों में घी जरूरी बताया गया है, घी, गुड़, गेहूं, तो इसका इस्तेमाल आप रविवार व्रत के भोजन में करेंगे। दोस्तों, भोजन करते समय आप कोशिश करके अपने घर के ही कोई भी बच्चा या बच्ची हो, अपने भोजन के पहले उन्हें वो लाल भोग जो आपने चढ़ाया है भगवान को, सूर्यदेव को, वो जरूर उन्हें दे। घर के अन्य सदस्यों को प्रसाद वितरित करने के बाद ही आप भोजन करें सूर्यास्त के पहले। अब रविवार के व्रत में दान का भी विशेष महत्व है। आप जिस दिन व्रत में हैं आप उस दिन भी दान कर सकते हैं और आप अगले दिन भी कर सकते हैं। मैं यही कहूंगी आप उसी दिन लाल वस्तुओं का दान करें तो उत्तम है। आपको रविवार व्रत के दिन लाल चीजों का दान करना चाहिए। आप किसी को भी कुछ भी दें वो लाल हो, लाल कपड़े का दान कर सकते हैं, लाल फलों का दान कर सकते हैं, गेहूं का दान कर सकते हैं, गुड़ का दान कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको रविवार व्रत में दान में ये ध्यान रखना है कि लाल चीजों का आप दान करें। अब इसके बाद आपने जो संकल्प लिया था 12 रविवार का, वो या 30 या 1 साल जो भी आप कर रहे हैं, आपका संकल्प पूरा होता है। और उसके बाद अगले, मतलब 12 अगर आपने संकल्प में लिया है तो 13वें रविवार को आपको उद्यापन करना होगा। उद्यापन की विधि विस्तार पूर्वक मैं एक अलग वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी, लेकिन संक्षिप्तता से मैं आपको बता दूं, उद्यापन वाले दिन भी आपको जो व्रत की विधि है ऐसी ही रखनी है। सुबह की पूजा आप विधिवत संपन्न करेंगे और उसके बाद आप हवन करेंगे। हवन के लिए आप कम से कम 11 इक्कीस आहुति कर सकते हैं और ज्यादा आपकी जितनी मर्जी हो उतनी संख्या में करें। अगर आप चाहते हैं किसी योग्य ब्राह्मण को बुला करके हवन करवाना, आप वैसा करें और नहीं तो आप खुद से भी कर सकते हैं। उद्यापन के दिन में दोस्तों बहुत महत्व हो जाता है दान का। तो किसी भी व्रत को जब हम पूर्ण करते हैं उस दिन हम व्रत को पूर्ण करने का मन ही मन भगवान से, भगवान के समक्ष अपनी बात रखते हैं कि हे भगवान, मैंने जिस कामना से यह व्रत शुरू किया था, जो संकल्प लिया था, वो आज मैंने पूर्ण किया है विधिवत, आप मेरी वो कामना पूर्ण करें। उसके बाद आप हवन करेंगे और फिर लाल वस्तुओं का ब्राह्मण को यथाशक्ति आपको दान करना चाहिए। तो इस तरीके से दोस्तों आप रविवार व्रत पूर्ण करते हैं।
देखिए, अपनी तरफ से मैंने संपूर्णता से कोशिश की है हर छोटी बड़ी बात की जानकारी आपको देने की, लेकिन अगर फिर भी कोई अन्य जानकारी रह गई हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर आप मुझसे ज़रूर पूछें। किसी अन्य व्रत त्योहारों की कोई जानकारी चाहिए आप वो भी मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर पूछ सकते हैं। दोस्तों, अन्य सभी व्रतों की इसी तरह से पूजा विधि, व्रत नियम मैंने आपके साथ शेयर किए हुए हैं। मैंने सोमवार व्रत की संपूर्ण विधि और पूजा आपके साथ शेयर की हुई है, एकादशी व्रत की संपूर्ण पूजा विधि शेयर की हुई है, पशुपति व्रत की, पूर्णिमा व्रत की शेयर की हुई है आपके साथ। मैंने बृहस्पतिवार व्रत की विधि और जो भी नियम है वो संपूर्णता से मैंने शेयर किए हुए हैं। सारे जो व्रत विधि नियम है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी, उन वीडियोस को भी आप जानकारियों के लिए जरूर देखें। वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी।